Arsenic album 30, camphor 1M, ये दोनों होम्योपैथिक मेडिसिन आपके Social Media पर वायरल हैं as preventive for corona virus disease. तो जब आप फैक्ट्स की बात करते हैं, एज अ होम्योपैथिक डॉक्टर मेरी जिम्मेदारी है मैं आपको अवेयर करूं और अवेयर होना आपका राइट है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर chakshu, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि आप जानते हैं मैं हेल्थ एजुकेशन वीडियोस बनाता हूं। आज हम लोग बात करते हैं तीन मेन मुद्दों पर। नंबर वन, होम्योपैथिक मेडिसिन कितनी इफेक्टिव हैं as preventive in corona virus disease. Number two, homeopathic medicine कितनी इफेक्टिव हैं as treatment in corona virus disease. And number three, arsenic album 30, camphor 1M, कौन सी मेडिसिन लें, किस तरह लें, क्या प्रिकॉशंस रखें, आज हम लोग सिर्फ इस पर बात करेंगे। तो चलिए आज इस वीडियो में हम लोग केवल फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन एज प्रिवेंटिव। तो आर्सेनिक एल्बम 30 को मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने रिकमेंड किया था as a preventive medicine in corona virus disease और लगभग सभी स्टेट्स में इस समय आर्सेनिक एल्बम 30 को डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। तो गुजरात सरकार के एक सचिव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो इन्फॉर्मेशन दी उसके अकॉर्डिंग 76 लाख लोगों को तब तक आर्सेनिक एल्बम 30 के प्रिवेंटिव डोजेस दिए जा चुके थे और क्वारंटीन सेंटर्स में भी उन्होंने ऑप्शन दिया कि आप ऑल्टरनेटिव मेडिसिन को चूज कर सकते हो फॉर योर ट्रीटमेंट, जिसमें से लगभग 6210 लोगों ने चूज किया Ayurveda and homeopathy for their treatment, जिनमें से 2625 लोगों को आर्सेनिक एल्बम 30 दी गई फॉर their treatment. उनमें से किसी भी पेशेंट की रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आई। तो दिस प्रूव्स कि homeopathic medicine arsenic album 30 बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक प्रिवेंटिव मेडिसिन है फॉर कोरोना वायरस डिजीज। अब चलिए बात करते हैं ट्रीटमेंट की। तो होम्योपैथिक मेडिसिन को अभी हाल फिलहाल में ही गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है to be given to patients which are positive corona virus patients. तो नेमिनाथ होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज आगरा में जो 42 पेशेंट्स एडमिट थे उनको सिम्टोमेटिक बेसिस पर जो मेडिसिन दी गई, जिसमें आर्सेनिक एल्बम भी इंक्लूड हो सकती है, तो वो पेशेंट्स को ट्रीटमेंट में काफ़ी इफेक्ट मिला और वो पेशेंट्स को काफ़ी सुधार भी हुआ। डिस्चार्ज स्टेटस मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस वहाँ पे डॉक्टर प्रदीप गुप्ता ने की थी उसके अकॉर्डिंग सारे पेशेंट्स का इंप्रूवमेंट रेट बहुत ही हाई है। तो जैसा कि अभी तक फैक्ट्स के हिसाब से मैंने बताया, homeopathic medicine as preventive and as treatment दोनों कंडीशंस में बहुत ही इफेक्टिव साबित हो रही है। अब बात करते हैं तीसरे सवाल की, यानी आर्सेनिक एल्बम 30 या कैम्फर 1M। तो पहले समझिए कि 30 और 1M यानी 1000 पावर, ये दोनों पावर है, पोटेंसी है। सिलेक्ट करने का राइट केवल एक इंस्टीट्यूशनली क्वालिफाइड होम्योपैथिक डॉक्टर के पास ही है, तो प्लीज़ सेल्फ मेडिकेट मत कीजिए। अब बात करते हैं कौन सी दवा लें। तो देखिए, आर्सेनिक एल्बम और कैम्फर दोनों अलग-अलग दवाइयां हैं, दोनों का स्फीयर ऑफ एक्शन अलग है।
आर्सेनिक एल्बम एक डीप एक्टिंग रेमेडी है, लगभग सारे टिश्यूज और ऑर्गन्स पर काम करती है। कंडीशंस चाहे एक्यूट हो, क्रॉनिक हो या इमरजेंसी हो, तीनों कंडीशंस में बहुत ही इफेक्टिव है। अब चाहे वो मेंटल कंडीशंस हो, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, इंसोमनिया, इसके अलावा आपको लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो, एस्थमा हो, सीओपीडी हो, न्यूरोलॉजिक कंडीशंस हो, गैस्ट्राइटिस हो, हेमरॉइड्स हो, पाइल्स हो, ब्लीडिंग हो रही हो, बर्निंग हो रही हो शरीर के अंदर, और इनफैक्ट ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स जैसे सोरियासिस, इन सारी कंडीशंस में आर्सेनिक बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। मतलब इसका स्फीयर ऑफ एक्शन बहुत ब्रॉड है। अब बात करिए कैम्फर की, तो देखिए कैम्फर का स्फीयर ऑफ एक्शन थोड़ा लिमिटेड है क्योंकि ये एक शॉर्ट एक्टिंग रेमेडी है। मतलब अगर हमारा पेशेंट शॉक में चला गया है और शॉक की वजह से उसके हाथ पैर ठंडे पड़ गए हैं, वाइटल्स फॉल हो रहे हैं, पल्स वीक है, तब हम कैम्फर को इस्तेमाल करते हैं। कैम्फर एक बहुत ही अच्छा हार्ट स्टिमुलेंट है। इसके अलावा कैम्फर के साथ जो कॉलरा कंडीशंस होती हैं उन कंडीशंस में, चाहे वो कॉलरा मॉर्बियस हो या एशियाटिक कॉलरा हो, दोनों कंडीशंस में आप कैम्फर को इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देती है। तो इस तरह दोनों दवाइयाँ का, जो दोनों दवाइयाँ हैं उनका स्फीयर ऑफ एक्शन बहुत ज़्यादा अलग है और एक एक्यूट मेडिसिन है और एक डीप एक्टिंग मेडिसिन है। अब बात करते हैं कौन सी लें, तो पहले समझिए कि आर्सेनिक एल्बम 30 को रिकमेंड किया था आयुष मिनिस्ट्री ने, जिसके अंडर में आता है रिसर्च डिवीजन ऑफ होम्योपैथी। तो साइंटिस्ट ग्रेड डॉक्टर्स ने इंडियन कंडीशंस के हिसाब से रिकमेंड करी है आर्सेनिक एल्बम 30 और इसी वजह से इतने सारे रिजल्ट्स आर्सेनिक एल्बम 30 दे रही है as preventive medicine and as treatment. तो मेरा रिकमेंडेशन है कि सिर्फ आर्सेनिक एल्बम 30 लीजिए। अब बात करते हैं कैम्फर 1M की, तो देखिए कैम्फर 1M, पहले तो 1M बहुत हाई पोटेंसी है, दूसरा कैम्फर एक यूनिवर्सल एंटीडोट है। मतलब अगर आप होम्योपैथिक मेडिसिन लेते हैं रेगुलरली और अगर वो मेडिसिन प्लांट किंगडम यानी प्लांट से बनी है तो आ कैम्फर लेने के बाद उसका एक्शन एंटीडोट हो गया, मतलब उसका एक्शन खत्म हो गया। तो इसलिए अपने होम्योपैथिक डॉक्टर से संपर्क कीजिए, उसके बाद ही कैम्फर लीजिए, अदरवाइज मत लीजिए। अब बात कर लेते हैं कि किस पावर में लें या किस तरह लें। तो अगर आप कैम्फर लेना ही चाहते हैं और आपने सिम्टम्स पढ़ लिए हैं, इंटरनेट से आपको रिसर्च मिल गई है और आपको लगता है या आपके डॉक्टर ने बताया है कि कैम्फर आपके लिए सूटेबल है, तो प्लीज़ 1M में तो मत लीजिए। आप लेना चाहें तो 30 में ले लीजिए और उसे फ्रीक्वेंटली रिपीट कर लीजिए, तब भी वो उतना ही अच्छा एक्शन दिखाएगी। लेकिन 1M एक हायर डोज है और मैं नहीं चाहता कि आप कोई भी हाई डोज लें बिना किसी रिकमेंडेशन के। तो अगर हम आर्सेनिक की बात करते हैं तो जैसा रिकमेंडेशन मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने दिया है कि तीन डोजेस लीजिए, दिन में तीन बार लीजिए, तीन दिन तक लीजिए और उसके बाद आप चाहें तो एक महीने बाद रिपीट कर सकते हैं। पर अगर आप डरे हुए हैं, हॉटस्पॉट एरिया में हैं, कंटेमिनेशन जोन में हैं, आपके आसपास कोरोना पेशेंट्स हैं, या फिर आप एक डॉक्टर हैं जो कोरोना पेशेंट्स की सेवा कर रहे हैं या हेल्थ वर्कर हैं जो उनकी सेवा कर रहे हैं और आप प्रिवेंटिव के तौर पर लेना चाहते हैं, तो आप अपने नियर बाय होम्योपैथिक डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं या टेलीमेडिसिन से पूछ सकते हैं। पर मेरा रिकमेंडेशन है आप आर्सेनिक एल्बम 30 को दिन में दो बार तब तक लीजिए जब तक आप ड्यूटी पर हैं, आप सेवा कर रहे हैं। तो इस वीडियो में बताई गई कोई भी जानकारी कंट्रोवर्शियल नहीं है, मैंने सारी बातें केवल फैक्ट्स के ऊपर ही बताई हैं। इसलिए अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो प्लीज़ जनहित में अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। मेरी तरफ से धन्यवाद, नमस्कार, थैंक यू.